नमस्कार दोस्तों, A S B news India के डिजिटल पैनल आपके अपने Facebook page, YouTube channel Amrish Baliyan पर आप सबका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। muzaffarnagar में आज बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम हुआ। तीस से ज्यादा ग्राम प्रधान, जिला पंचायत सदस्य और हजारों की संख्या में लोग आज azad samaj party में शामिल हुए। खुद azad samaj party के चीफ चंद्रशेखर यहाँ पहुंचे। muzaffarnagar से अपने नाते का भी उन्होंने लोगों को याद दिलाई और कहा कि muzaffarnagar के लोगों का सम्मान उनके लिए प्राथमिकता होगी। तो जिस तरीके से बड़ी संख्या में आपके साथ जो लोग जुड़े हैं आज यहाँ पे, क्या कहना चाहिए?
नहीं, मैं उनका सबका धन्यवाद करता हूं और मैं उनको विश्वास दिलाता हूं कि हमारी पार्टी में एक ही कल्चर है कि हम अपने आखिरी कार्यकर्ता की भी सम्मान, उसके हक अधिकारों की लड़ाई लड़ते हैं। तो हमारे जिन साथियों ने आज, जिन प्रधान साथियों ने और विपिन बालियान जी, जो तमाम साथी जिन्होंने ज्वाइन किया है, उनकी हर एक लड़ाई को हम लोग कंधे से कंधा मिला के लड़ेंगे। और मैं मानता हूं इस क्षेत्र में उन्होंने लंबे समय काम किया है, गांव-गांव में उनकी पहचान है, इसका लाभ भी पार्टी को मिलेगा।
तो, आ, जैसा आपने आज मंच से भी कहा कि अगर जो प्रधान आप लोगों के साथ जुड़ रहे हैं, अब ग्राम प्रधानों के अधिकारों की लड़ाई भी आप मजबूती के साथ लड़ेंगे और उनके उत्पीड़न की कार्रवाई होगी तो azad samaj party मैदान में आएगी।
अगर प्रधान संगठन के जो हमारे साथी हैं जिन्होंने आज ज्वाइन किया, उनके अलग भी जो हमसे नहीं भी जुड़े हैं, अगर किसी के साथ भी अन्याय होगा, उनके हक अधिकारों को छीनने का काम किया जाएगा, तो ये आप समझ लीजिए कि सरकार इस बात के लिए तैयार रहे कि और कोई लड़े ना लड़े, हम लोग लड़ेंगे। हम तो आम आदमी गांव में जो अंतिम व्यक्ति है उसकी लड़ाई लड़ते हैं, जो गांव का मुखिया है उसकी भी लड़ाई लड़ेंगे। इसलिए लड़ेंगे क्योंकि जो अधिकार उन्हें मिले उनको अधिकारों को छीनने का काम किसी को नहीं है। ना तो उनको प्रधान सरकार के लोगों ने बनाया, ताकतवर लोगों ने। हमने कई चुनाव यहाँ ऐसे देखे जो चुनाव जो है, चाहे वो प्रमुखी का हो या जिला पंचायत का, जो बंदूक की नोक पे हुए। लेकिन प्रधान का चुनाव भी कई जगह प्रभावित करने का प्रयास किया, फिर भी जनता ने वोट देके जिनको बनाया, अगर उनके हक अधिकार सरकार छीनने काम करेगी, उनको डराने धमकाने काम करेगी, तो उनकी लड़ाई लड़ना बहुत जरूरी है। क्योंकि प्रधान के अगर प्रधान स्वतंत्र है तो गांव की बहुत सारी समस्याओं का समाधान जो है वो निश्चित है। तो प्रधान पे दबाव होगा तो समस्या पे तो कोई काम हो ही नहीं सकता है। तो गांव में जो लोग रह रहे हैं उनकी प्रधान के द्वारा उनकी उनकी मदद हो, उनके क्षेत्रों में काम हो, इसलिए प्रधान का की सुरक्षा करना बहुत जरूरी है। उसके हक अधिकार को, उसके अधिकारों को पे कोई कुठाराघात ना हो, उसका ध्यान रखना बहुत जरूरी है।
muzaffarnagar के लिए बड़ा लक्ष्य आपने रख दिया। आगामी जो जिला पंचायत अध्यक्ष का चुनाव होगा दो हज़ार पच्चीस या छब्बीस में जब भी होगा, आपने कहा भाई जिला पंचायत अध्यक्ष azad samaj party का होगा।
जी, ये तो पिछली बार भी हमारा ही होता। अगर सत्ता के लोग सत्ता का दुरुपयोग नहीं करते तो अब जो जिला पंचायत अध्यक्ष का पद है वो भी हमारे पास ही होता, और जो कमी रह गई है उसको हमारे लोग दो हज़ार छब्बीस में जब भी चुनाव आएगा उसको पूरी कर देंगे। आप ये देखना कि हमारे इतने मेंबर जीतेंगे कि सत्ताधारी दल पे पर लड़ाने के लिए प्रत्याशी नहीं होगा जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में। आज आप मेरी बात को लिख लेना। जब हमारी पार्टी बिल्कुल नई पार्टी थी, उसके चुनाव चिन्ह को भी लोग नहीं जानते, तब हमारे जिला पंचायत के आठ से नौ मेंबर यहाँ जीते। अब तो वो लोग काम भी कर रहे हैं और क्षेत्रों में भी काम हो रहा है, जो लोग हारे हुए लोग हैं वो अपने क्षेत्रों में काम कर रहे हैं। तो जब चुनाव आएगा, ये ग्रामीण चुनाव, आप देखना कि जिला पंचायत अध्यक्ष की दावेदारी हमारी चुनाव के परिणाम के साथ ही शुरू हो जाएगी।
अच्छा, मणिपुर में बड़ी हिंसा हो रही है, पूरी देश में चर्चा का विषय है, लेकिन सरकार का मौन इस पे जो है अभी तक प्रधानमंत्री चुप है, क्या कहना चाहेंगे उसमें?
इस पर मैं यही कहूंगा कि मेरा मीठा खाने का मन था, लेकिन आपने इतनी दुख भरी कहानी जो आज देश के अंदर हमारे सामने है वो छेड़ दी। तो इस पर मैं यही कहूंगा कि ये अपराध जो है वो स्वीकार योग्य नहीं है। भारत में महिलाओं को जो दर्जा दिया गया है, उसके बाद जो अन्याय हमने देखा, शायद मैं सोचता हूं कि जिसने देखा होगा उसको रात को नींद नहीं आई होगी। लेकिन बुरा यह है कि देश के प्रधानमंत्री जिनके पास सारी ताकत है वो खेद और क्रोध व्यक्त कर रहे हैं, ना कि कोई कार्रवाई कर रहे हैं। मुख्यमंत्री जी बड़े खुश होकर बयान देते हैं कि ये तो ये पहली घटना तो इससे ज्यादा सौ घटनाएं हो रखी है। मैं समझता हूं कि जिस दिन वहां की घटनाएं सामने आएगी, हो सकता है लोगों की रूह कांप जाए। इतना अन्याय वो भी इसलिए क्योंकि सरकार अपने लोगों को, जो उनसे एक झूठा वादा उन्होंने कर लिया कि इन इन लोगों को यहाँ से भगा देंगे, कुकी समुदाय के लोगों को, उस वादे पे खरा उतरना चाहती है। ऐसी ही परिस्थितियां उन्होंने जम्मू में भी जो गुजर बक्करवाल है उनके सामने खड़ी की कि वो उनके अधिकारों को छीन के दूसरे लोगों को दे रही है। जब जब अधिकारों पर कुठाराघात होगा और स्वाभिमान सम्मान से के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाएगी, तब तक टूट जाएगा पूरा, चाहे प्रदेश हो या देश हो। और ये बीजेपी की सियासत रही है हमेशा तोड़ने की। इस सियासत को जवाब देने के लिए हम जो किसान, कामगार, मजदूर, मेहनत कश लोग हैं वो इकट्ठा करने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं। तो मणिपुर की हिंसा पे अगर मेरे हाथ में ताकत होती तो मैं उस मुख्यमंत्री को बर्खास्त कर देता और जो अपराध कर रहे हैं उनको ऐसी सख्त सजा देता दोबारा कोई अपराध ना करे। लेकिन ताकत होने के बाद कार्रवाई कार्रवाई ना करना ये स्पष्ट करता है कि सरकार की नीयत ही नहीं है कि मणिपुर की हिंसा रुक जाए। जिन प्रधानमंत्री ने यूक्रेन और रूस का युद्ध रुकवा दिया था वो अपने एक प्रदेश को सुरक्षित नहीं कर पा रहे हैं। इससे स्पष्ट होता है कि बीजेपी जो झूठ का तंत्र मजबूत करे बैठी है उससे आम जनता का भला नहीं हो सकता, ना ही कोई सुरक्षित रह सकता है। इनको सुरक्षित रखने के लिए भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करना दो हज़ार चौबीस में और जहां जहां इनकी सरकार है बहुत जरूरी है।
इक्कीस सांसदों का प्रतिनिधिमंडल गया है मणिपुर, जयंत चौधरी भी साथ गए हैं, तो लगता है कि पीड़ित की जो पीड़ित हैं हिंसा से उनकी आवाज, दर्द को आवाज मिले।
देखिए, विपक्ष के लोग वहां गए हैं, अच्छी पहल है, पहले ही चला जाना चाहिए था। और वहां से जो वास्तविक जो छिपाया जा रहा है सच, उसको अगर वो लेके आके यहाँ देश के पटल पर रखते हैं तो मुझे लगता है कि लोगों को, अन्य प्रदेशों के लोगों को इस बात पे दुख होगा कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को वोट क्यों दी।
अब सरकार के लोग पूरा प्रयास करेंगे कि वहां का सच सामने ना आए, इसलिए वहां का इंटरनेट बंद किया हुआ है। विपक्ष के लोगों की अच्छी पहल है, अगर वहां से वो उस स्थिति में चीजों को जुटा के यहाँ ला के दिखा पाए तो मुझे लगता है कि जनता में जो विरोध पैदा होगा उसका सामना भारतीय जनता पार्टी आने वाले चुनाव में नहीं कर पाएगी।
विपक्षी दलों की जब पहली बैठक हुई पटना में तो पंद्रह दल शामिल थे, दूसरी बैठक हुई उसमें छब्बीस दल हुए। इस बार बैठक है मुंबई में, तो क्या azad samaj party भी इस गठबंधन का हिस्सा बनने जा रही है नए इंडिया का?
देखिए, मैं कोई भविष्यवाणी नहीं करता हूँ, जो कुछ भी होगा वो आपके सामने होगा। और कुछ फैसले पार्टी के हैं, नीतिगत फैसले हैं, वो पार्टी के फैसले हैं, उन पर मैं यहाँ बैठ के कोई स्टेटमेंट दे दूँ ये ठीक नहीं। पार्टी का पार्टी में मुझसे ऊपर भी कोर कमेटी है, उनका कोई डिसीजन होगा तो हम लोग उसका पालन करेंगे। अभी तो यथास्थिति में हम लोग अपनी पार्टी को जमीन पर मजबूत कर रहे हैं, क्योंकि लोग जनता को वोट देनी है, जनता जिसके साथ होगी वो आगे बढ़ेगा, तो हम अपना काम कर रहे हैं। इसलिए आज हम लोग muzaffarnagar में हैं और कल हरियाणा में होंगे और हमारा ये संघर्ष जारी रहेगा, क्योंकि हमारी पार्टी बाईस तेईस स्टेटों में भीम आर्मी के जरिए काम कर रही है और बहुत जल्द हमारी राजनीतिक संगठन भी उन क्षेत्रों में, उन स्टेटों में बनने वाला है।
जयंत चौधरी ने, ने जयंत चौधरी ने पिछले दिनों नहीं, आखिरी सवाल मैं आपसे कर रहा हूँ, आखिरी सवाल सर।
ए, तुमने मेरा दूध छुड़वा दिया तो muzaffarnagar वालों को तो और इज्जत करनी चाहिए मेरी।
नहीं नहीं कर रहा हूँ सर, आखिरी सवाल आपसे है। जयंत चौधरी ने पिछले दिनों जंतर मंतर पर ऐलान किया आपको संसद पहुंचाने का, क्या कहना चाहिए?
धन्यवाद। वो भाई हैं और हमेशा से उनका सहयोग मुझे मिलता रहा है और मेरा प्रयास रहेगा कि ये प्यार आगे भी ऐसे बढ़े।
तो बड़ी बात चंद्रशेखर आजाद जी ने कही कि जयंत चौधरी ने उन्हें जो संसद पहुंचाने का ऐलान किया है उसके लिए उन्होंने उनका धन्यवाद।
रुमाल देना।